Thirty feet by forty five feet house plan, one thousand three hundred fifty square feet buildup area है। Four B H K house plan बनाया। इस तरफ थर्टी फीट विड्थ है और फोर्टी फाइव फीट इसका लेंथ है। और building cost, building cost sixteen point five lakhs आएगा सिंगल फ्लोर कंप्लीट करने में। तो इसको स्टार्ट करते हैं। तो पहले ही पे जो वॉल है वॉल ड्रा कर लेंगे। तो आउटर, आउटर साइड का वॉल नाइन इंच का है और इनसाइड का फाइव इंच का वॉल है। तो यहाँ पे दो टॉयलेट है, एक अटैच है और एक कॉमन टॉयलेट रखा है। फोर बेडरूम के साथ इसको डिजाइन किया है, इंक्लूडिंग स्टेयर। दो बैल्कनी है सामने और इस तरफ बेडरूम है। ये बेडरूम के साथ यहीं पे बैल्कनी भी है। तो यहीं पे भी बेडरूम है, इसको विंडो छोड़ दे रहा हूँ वाइट कलर का, जो गैप छोड़ दे रहा हूँ। यहीं पे विंडो का पोजीशन है, यहाँ पे पोजीशन में विंडो लगाना है। तो इस तरफ यहीं पे, यहीं पे किचन प्रोवाइड किया और यहीं पे भी बेडरूम है, बेडरूम का विंडो इस तरफ छोड़ दिया। तो इन साइड का वॉल है। तो यहाँ पे टॉयलेट का पोजीशन इस तरफ रखा और साथ में पूजा रूम भी मिल जाएगा। यहाँ पे पूजा रूम है, यहाँ पे पूजा रूम है, इसका पूजा रूम भी इस तरफ रखा है। तो इस तरफ विंडो है। तो छोटा बड़ा देख सकते हैं आप, लेकिन इसका जो साइज है सेम रहेगा। यहाँ पे वेंटिलेशन है, यहाँ पे भी विंडो है।
यहीं पे भी विंडो दिखाया है। यहीं पे dining hall, living cum dining hall है। यहीं पे पूजा रूम, इस तरफ एक बेडरूम है, इस तरफ बेडरूम है, चारों कॉर्नर पे बेडरूम रखा है। और इस तरफ देखिए यहीं पे बैल्कनी है, तो बैल्कनी का जो आउटर लाइन है इस तरफ रेलिंग आएगा, तो मैंने इसको इस तरफ से हाईलाइट कर दे रहा हूँ। देखिए इस तरफ से आपको रेलिंग प्रोवाइड करना है, ठीक है। तो यहीं पे जो राउंड शेप है ये स्टेयर है, यहीं पे एक लॉबी मिल जाएगा और लॉबी का ऊपर में कैंटिलीवर निकल के इसका जो लैंडिंग है स्टेयर का वो प्रोवाइड करना है। यहीं पे लॉबी है और लॉबी का एंट्री देखिए स्टेयर है यहाँ पे, इस तरफ आप करना है। उसके बाद यहीं पे स्टेयर हॉल है, स्टेयर का आप इस तरफ है, इस तरफ घूम के इस तरफ भी आना है डाउन में। तो यहीं पे इस तरफ से एंट्री हो जाएगा building के अंदर। और इस तरफ जो है यहीं पे बेडरूम, यहीं पे बेडरूम रखा है, बेडरूम नंबर वन, इसका डोर इस तरफ रखा है और यहीं पे भी डोर है। ये बैल्कनी है, साथ में फिर बैल्कनी है और इस तरफ भी बेडरूम है, यहीं पे बेडरूम और इस तरफ बैल्कनी, यहीं पे भी बैल्कनी है। और ये बेडरूम के साथ यहीं पे अटैच टॉयलेट, पे अटैच टॉयलेट प्रोवाइड किया। और इस तरफ गॉड रूम, यहीं पे गॉड रूम रखा है। और ये बहुत बड़ा हॉल है, एक आ, इस हॉल है, इस पर living cum dining hall, drawing hall अपना हिसाब से इसको सेट करना है। और इस तरफ बेडरूम है, यहीं पे किचन, किचन का डोर इस तरफ प्रोवाइड करना है। और इस तरफ भी एक बेडरूम है और यहाँ पे कॉमन टॉयलेट।
यहीं पे कॉमन टॉयलेट। तो इसका जो मेज़रमेंट है, ये स्टेयर हॉल का size seven feet eight inch इस तरफ रहेगा और इधर से इतना दूर तक आ जाएगा सिक्सटीन फीट एट इंच। और एक एक स्टेयर का जो लेंथ है थ्री फीट टेन इंच, इस तरफ भी थ्री फीट टेन इंच। और ये बेडरूम का बेडरूम का साइज टेन फीट बाई इस तरफ ट्वेल्व फीट और बैल्कनी फोर फीट इस तरफ है, तो राउंड शेप में दिखाया, और इस तरफ ten feet. Lobby four feet by इस तरफ सेवन फीट एट इंच। ये बैल्कनी का साइज भी सेम है, four feet by ten feet. और ये बेडरूम ट्वेल्व फीट बाई इस तरफ टेन फीट। तो बेडरूम का साइज सेम है चारों बेडरूम का, ten feet by twelve feet, इसका भी टेन फीट इस तरफ और ट्वेल्व फीट इस तरफ है। काफ़ी स्टैंडर्ड साइज का यहीं पे दिया है। और टॉयलेट फाइव फीट और इस तरफ आ जाएगा सिक्स फीट, तो five feet by six feet काफ़ी है अटैच टॉयलेट के लिए। और ये जो कॉमन टॉयलेट है इसका फाइव फीट इस तरफ है और इस तरफ जो रहेगा सेवन फीट इलेवन इंच। तो यहीं पे जो हॉल है, हॉल का इधर से इस तरफ लेंगे तो फोर्टीन फीट सेवन इंच इस तरफ आ जाएगा और इधर से इतना दूर तक आ जाएगा twenty three feet one inch. तो इसके अंदर ही पूजा रूम को रखा है। पूजा रूम इस तरफ फोर फीट आ जाएगा और इस तरफ सिक्स फीट है। तो यहीं पे किचन भी प्रोवाइड किया। किचन का साइज इस तरफ मिल जाएगा सेवन फीट एट इंच और इस तरफ लेंथ ट्वेल्व फीट मिल जाएगा। तो ठीक ही है, अच्छा है। लेंथ थोड़ा ज़्यादा हो गया, चौड़ा थोड़ा ज़्यादा थोड़ा सा होना चाहिए था, लेकिन चलेगा यहीं पे, कुछ दिक्कत नहीं है। तो यहीं पे इस तरफ आपको मिल जाएगा। तो ये सब भी बेडरूम का बेड का पोजीशन है, कमोड है, ठीक है। तो यहीं पे कॉलम प्रोवाइड करना है, तो कॉलम इस तरफ, इस तरफ, इस तरफ nine inch by nine inch का कॉलम प्रोवाइड करेंगे।
और यहीं पे कैंटिलीवर निकाल के ये लॉबी के ऊपर यहीं पे इसका स्टेयर का लैंडिंग रह जाएगा। तो सीधा सीधा ही आ जाएगा। इसका जो नंबर ऑफ कॉलम है one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen. Number of column sixteen, size आएगा nine inch by nine inch, G plus one के लिए ये डिज़ाइन को प्रोवाइड किया मैंने। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर पसंद है तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.